आप सभी दोस्तों का बहुत प्यार देखते हुए हम फिर से हाजिर हो चुके हैं एक और क्लास में, और यह क्लास होने वाला है बहुत ही प्यारा क्लास है दोस्तों, ठीक है। बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन इसमें डाला गया है जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, ठीक है। इसे बीस क्वेश्चन को अगर आप कर लेते हैं तो हमें उम्मीद है कि आप सरकारी सीट लेकर आइएगा, ठीक है। और आया है आज का क्लास यानी कि क्लास नंबर थ्री यानी कि सेट नंबर चार चल रहा है, आप जानते हैं, ठीक है। जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होगा आप यहाँ से रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। और यह वी वी आई सारे क्वेश्चन है जो कि आपके एग्ज़ाम में इसमें से क्वेश्चन छपने वाला है। जो भी दोस्त सरकारी सीट लेकर आने वाले हैं उसके लिए अनाउंसमेंट हो चुका है Tech RTA YouTube channel की मदद से। आप सभी दोस्तों को मिलेगा पाँच सौ इक्यावन रुपये का इनाम। जी हाँ दोस्तों, पाँच सौ इक्यानवे रुपये का इनाम लेना चाहते हैं तो आप सभी दोस्त पहले वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आप और सरकारी सीट लेकर आते हैं, जितने भी दोस्त तो हमारे चैनल से पढ़े होते हैं वो कमेंट करते हैं तो हम उनको पैसा दिया जाएगा मेरे चैनल के मदद से, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा बात ना करेंगे, वीडियो को शुरू करते हैं। और आप नीचे कमेंट कर बताते चलिएगा कि आपका कितना सही हुआ है, ठीक है। टोटल बीस क्वेश्चन है और बीस क्वेश्चन के हम कवर किए हैं इसमें, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में ये कहा गया रेगिस्तानों के बादल बरसते नहीं है, रेगिस्तानों के बादल बरसते नहीं है। ऑप्शन ए उच्च वायु वेग के कारण, ऑप्शन बी निम्न ताप के कारण, ऑप्शन सी अल्प वायु के कारण, ऑप्शन डी निम्न आर्द्रता के कारण। तो राइट आंसर निम्न आर्द्रता के कारण हो जाएगा। चलिए दूसरा number question, Sarnath pillar dot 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 की वस्तु का नमूना है, ठीक है। किसका नमूना है? ऑप्शन ए हड़प्पा काल का, ऑप्शन बी मुगल काल का, ऑप्शन सी मौर्य काल का। तो सही उत्तर मौर्य काल हो जाएगा दूसरे नंबर का, ठीक है। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं, आप जवाब दीजिए। तीसरे नंबर क्वेश्चन में कहा गया है पश्चिम में गुजरात से उत्तर में दिल्ली तक फैली पर्वतमाला कहलाती है, क्या कहलाती है? Option A Aravalli, option B Vindhyachal, option C Satpura, option D Kaimur. तो राइट आंसर अरावली हो जाएगा। क्या होगा राइट आंसर? अरावली हो जाएगा। चौथे नंबर क्वेश्चन में कहा गया है लोकसभा तथा विधानसभा चुनाव में मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किसके द्वारा की गई थी? चौथे नंबर क्वेश्चन, ठीक है। दो दो ऑप्शन पढ़ लिए, चलिए इसमें ही इसका जवाब छुपा हुआ है। संविधान के इक्कीसवें संशोधन नियम के द्वारा हटाया गया, इक्कीस वर्ष से हटाकर अठारह वर्ष कर दिया गया, ठीक है।
पांचवें नंबर क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। पांचवें नंबर क्वेश्चन में कहा गया है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, कौन थी? Option A Aruna Asaf Ali, option B Vijayalakshmi Pandit, option C Sarojini Naidu, option D Annie Besant. तो सही उत्तर एनी बेसेंट हो जाएगा। छठे नंबर क्वेश्चन में कहा गया है, आर्य समाज के संस्थापक के रूप में परिचित व्यक्ति कौन है? यानी कि आर्य समाज का गठन किसने किया है? ऑप्शन ए स्वामी विवेकानंद, बिल्कुल गलत है। बी में क्या गया? राजा राममोहन राय, बिल्कुल गलत है। सी में क्या? दयानंद सरस्वती, बिल्कुल सही उत्तर है दयानंद सरस्वती। सातवें नंबर क्वेश्चन में कहा गया है, गुरुमुखी लिपि किसके द्वारा विकसित की गई थी? गुरुमुखी लिपि किसके द्वारा विकसित की गई थी? Option A Guru Arjan Dev, option B Guru Angad, option C Guru Ramdas, option D Guru Nanak. सातवें नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर जाएगा गुरु अंगद। क्या होगा? गुरु अंगद इसका राइट आंसर है सातवें नंबर क्वेश्चन का। आठवें नंबर क्वेश्चन में कहा गया है, ध्यान दीजिएगा, चलिए थोड़ा जूम कर लेते हैं। आठवें नंबर क्वेश्चन में कहा, मुद्रा स्फीति सिद्धांत तब उत्पन्न होती है जब, ठीक है, क्या होता है? नीचे हम कमेंट पढ़ते हैं, आइए। ऑप्शन ए में अनिवार्य वस्तुओं को कीमतों की आय पीछे छोड़ जाती है, बिल्कुल गलत है। बी में कहा गया मुद्रा आपूर्ति वास्तविक रूप से जीडीपी की तुलना में उच्च दर दर से बढ़ती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। आठवें नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नौवें नंबर क्वेश्चन में कहा गया मानव के दुखों के अंत के लिए अष्टांगिक मार्ग पथ का प्रतिपादन किसने किया? Option A Vardhaman Mahavir, option B Gautam Buddha, option C Adi Shankaracharya, option D Kabir. तो सही उत्तर जाएगा गौतम बुद्ध। दसवां नंबर क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य का हिंदू राजवंश निम्नलिखित को निम्नलिखित की पराजय से समाप्त हुआ, किसके पराजय से समाप्त हुआ? दसवें number question option A Krishnadeva Raya, B Ram Roy, C Harihar Roy, C D Bukka Rai. तो राइट आंसर हो जाएगा आपका राम रॉय, ठीक है, राम रॉय। आज की क्लास का हमने आधा क्वेश्चन कवर कर लिया है, बीस दस क्वेश्चन और बचा हुआ है बीस क्वेश्चन में से। ग्यारह नंबर क्वेश्चन में कहा गया एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन ए लंदन में, बी जनेवा में, सी न्यूयॉर्क में, डी पेरिस में। ग्यारह नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा लंदन में, सही उत्तर लंदन में इसका हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन में मैगी मैगिनॉट रेखा किन देशों के मध्य स्थित है? किन किन देशों के मध्य स्थित है? बारह नंबर क्वेश्चन। ऑप्शन ए में नामीबिया और अंगोला, बी में यूएसए और कनाडा, सी में फ्रांस और जर्मनी, डी में जर्मनी और पोलैंड। तो बारह नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका फ्रांस और जर्मनी, ऑप्शन नंबर सी।
तेरह नंबर क्वेश्चन, टाइफून नामक चक्रवात से निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र प्रभावित होता है? जब टाइफून नामक चक्रवात आता है, option A Australia, option B पश्चिमी द्वीप क्षेत्र, सी चीन सागर, डी उपयुक्त सभी। तो तेरह नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा चीन सागर। टाइफून कहाँ आता है? तो चीन सागर में आता है। चौदह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कौन सी अस्थायी पवनों का उदाहरण है? कौन सा अस्थायी पवनों का उदाहरण है? ठीक है, ऑप्शन ए में दिया गया मानसून, बी में व्यापारिक पवन, सी में घाटी एवं पर्वतीय समीर, डी में सागरीय एवं स्थल समीर। चौदह नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा व्यावसायिक पवन, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा चौदह नंबर क्वेश्चन का। पंद्रह नंबर रणथंभौर, जी हाँ दोस्तों रणथंभौर अगर आप नहीं बताइएगा तो आप समझिए कि आप कितना पीछे हैं। ठीक है, ऑप्शन ए एक मुगल महल, बी एक राजपूत दुर्ग, सी खिलजियों की राजधानी, डी बौद्धों का तीर्थ यात्रा का केंद्र। पंद्रह नंबर क्वेश्चन एक राजपूत दुर्ग है, कौन है? रणथंभौर एक राजपूत दुर्ग है, इसे तो आपको बताना ही चाहिए था। सोलह नंबर क्वेश्चन, किसी तत्व का अणुभार अठारह है, यदि इसमें सात इलेक्ट्रॉन हो तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होगी? इसका एक्सप्लेन हम बाद में करेंगे। जी की जी की इकाई है, जी किसकी इकाई है? सत्रह नंबर क्वेश्चन, तो अब मीटर प्रति सेकेंड माइनस टू की इकाई है, गुरुत्वाकर्षण की इकाई कहने का मतलब है। ठीक है, आप समझ गए। अठारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन स्तन ग्रंथियों का दूध का स्राव होने में भूमिका निभाता है? ठीक है, ऑप्शन ए एड्रेनालिन, बी में थायरॉक्सिन, सी में प्रोजेस्टेरोन, डी में ऑक्सीटोसिन। अठारह नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर जाएगा ऑक्सीटोसिन। ठीक है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस है कौन है? Option A hydrogen, B oxygen, C nitrogen, D carbon dioxide. उन्नीस नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हाइड्रोजन। बीसवें नंबर क्वेश्चन में कहा गया मानव शरीर में सबसे प्रचुर तत्व है, option A carbon, B calcium, C nitrogen, D oxygen. तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑक्सीजन। ठीक है, तो ये था आज का class number four, class number तीन सेट नंबर चार का। ठीक है, कैसा लगा नीचे कमेंट करें और आपका कितना सही हुआ है यह भी नीचे कमेंट कर बता सकते हैं। तो इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।